जय माता दी मित्रों, हस्तरेखा से जानें कौन है आपके इष्ट देव, जिनकी पूजा से आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। आइए जानते हैं। मित्रों, इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें। मित्रों, सनातन धर्म में देवी देवताओं की पूजा का विशेष महत्व है। इनकी संख्या 33 कोटि बताई गई है। भगवान शंकर हो, देवी हो, बजरंग बली हो, भगवान राम हो या माखन चोर श्री कृष्ण कन्हैया हो, सभी की अपार महिमा का वर्णन हमारे शास्त्रों में किया गया है। अनेक देवी देवताओं के इस देश में शक्ति स्वरूप भगवान की पूजा करने से आपके जीवन की सभी प्रकार की समस्याएं दूर होती हैं, मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। परंतु देवी देवताओं की अनगिनत संख्याओं के बीच में यह समझ पाना बहुत मुश्किल है कि कौन से देवी देवता की पूजा करनी चाहिए। यदि देवी देवता की जब आप पूजा करते हैं और आपको कोई मनोकामना मांगनी हो या आपको कोई परेशानी आ रही हो, तो आप अपने मंदिर के अंदर सभी देवी देवताओं की तरफ देखकर मन में यह प्रश्न उठता है कि मैं कौन से देवी या देवता की पूजा करूं जिससे मेरी मनोकामना पूर्ण हो जाए। ऐसा आप मन में सोचते हैं और आपका ध्यान सभी भगवान की तरफ जाता है और मन भटकने लगता है। मित्रों, हर मनुष्य के अंदर कोई ना कोई एक देवी देवता समाहित होता है, जिनकी पूजा करने से आपके जीवन की हर समस्या व परेशानी दूर हो सकती है। ज़रूरत है उसको पहचानने की। अक्सर देखने में आता है कि किसी भी भगवान की पूजा किसी को भी नहीं फलती है। किसी व्यक्ति को भगवान शिव की पूजा फलती है तो किसी को हनुमान जी की पूजा फलती है, तो किसी को देवी की पूजा फलती है। मित्रों, ऐसी स्थिति में आप स्वयं अपने हाथ की रेखाओं को देखकर जान सकते हैं कि आपको कौन से देवी देवता की पूजा करनी चाहिए, यानी कि आपके इष्ट देव कौन है, आपके जीवन के हर दुख और परेशानियों को कौन से देवी देवता दूर करेंगे और आपकी मनोकामना को पूर्ण करेंगे। जी हाँ मित्रों, आप अपने हाथ की रेखाओं से अपने इष्ट देव को जान सकते हैं। हाथ की रेखाओं में कुछ ऐसे संस्कारों की व्याख्या दी गई है जो आपके अंदर छुपे देवी देवताओं को प्रकट करती हैं, यानी कि आप अपने इष्ट देव को बहुत आसानी से अपने हाथ की रेखाओं के द्वारा जान सकते हैं।
अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप अपने हाथ की रेखाओं से किस प्रकार पहचानेंगे कि आपके इष्ट देव कौन हैं और आपको किन की पूजा करनी चाहिए। यदि आपके हाथ में शनि की अंगुली सीधी हो और शनि ग्रह मध्य हो तो ऐसे व्यक्तियों को शनि देव की पूजा करनी चाहिए। रोज शनि मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। शनिदेव की पूजा करने से ऐसे व्यक्तियों के जीवन में सुख, समृद्धि और खुशहाली आती है। याद रखिए, शनिदेव की पूजा हमेशा सूर्यास्त के बाद करनी चाहिए। शनिदेव का मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्रोम स शनिश्चराय नमः। इस मंत्र की कम से कम तीन माला जाप सूर्यास्त के बाद ज़रूर करिए और आप देखेंगे कि आपको शनिदेव की पूजा करने से जीवन की सारी परेशानियां किस तरीके से दूर होती है। यदि हृदय रेखा खंडित हो, यदि आपके हाथ में हृदय रेखा खंडित हो और हृदय रेखा में बहुत सी रेखाएं मस्तिष्क रेखा को छू रही हो तो ऐसे व्यक्तियों को माँ दुर्गा की पूजा करनी चाहिए। ऐसे व्यक्तियों को दुर्गा सप्तशती या दुर्गा स्तुति ज़रूर पढ़नी चाहिए। यदि आपको जीवन में कोई परेशानी आ रही है या किसी परेशानी का आप सामना कर रहे हैं तो किसी भी शुक्ल पक्ष की अष्टमी को दुर्गा सप्तशती का पाठ पढ़िए। माँ को हलवा पूरी का भोग लगाकर पांच या सात कन्याओं को जरूर जिमाना चाहिए। ऐसा करने से माँ आपके सारे जीवन की सारी परेशानियाँ दूर कर देंगी। यदि हृदय रेखा पर त्रिशूल बनता है तो आपको भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए। भगवान भोलेनाथ आपके जीवन के हर कष्ट दूर करेंगे और नित्य यानी कि रोज आपको शिव मंदिर में जाकर शिव जी को पंचामृत चढ़ाना चाहिए और ओम नमः शिवाय का जाप करना चाहिए, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए। सावन के महीने में आपको एक बार रुद्र अभिषेक ज़रूर कराना चाहिए। शिव जी आपके इष्ट देव है। शिव जी की पूजा आपको फलित होगी और शिव जी आपको हर परेशानियों से दूर रखेंगे। यदि हृदय रेखा से एक शाखा गुरु पर्वत तक जाती है तो ऐसे जातकों को हनुमान जी का पूजन करना चाहिए। जिनके जो व्यक्ति हनुमान जी की पूजा करते हैं उनके सारे कष्ट हनुमान जी दूर कर देते हैं। ऐसे जातकों को मंगलवार और शनिवार को हनुमान जी को प्रसाद ज़रूर चढ़ाना चाहिए। हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ ज़रूर करना चाहिए। आपके इष्ट हनुमान जी हैं और हनुमान जी आपके जीवन की सारी परेशानियां दूर करके आपके जीवन में हर प्रकार की खुशहाली लाएंगे।
यदि हृदय रेखा और मस्तिष्क रेखा से, यदि हृदय रेखा और मस्तिष्क रेखा आपकी एक ही हो और मस्तिष्क रेखा से मंगल पर्वत पर जा रही हो, तो ऐसे मनुष्य को भगवान कृष्ण की पूजा करनी चाहिए, यानी कि आपको कृष्ण जी की पूजा करनी चाहिए और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का नित्य जाप करना चाहिए। रोज जाप करें, 108 बार आपको जाप करना चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन के सभी कष्ट और परेशानियां दूर रहेंगी और भगवान कृष्ण आपकी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। अब यही योग यदि किसी महिला या किसी लड़की के हाथ में बन रहा है तो आपको लड्डू गोपाल की सेवा करनी चाहिए। ऐसा करने से जिन कन्याओं का विवाह नहीं हो पा रहा है, बहुत जल्द उनका विवाह का योग बनेगा और जिनको संतान की इच्छा है उनको संतान सुख बहुत जल्दी मिलेगा। आपके इष्ट कृष्ण जी हैं। अगर आपके हाथ में भाग्य रेखा खंडित है, खंडित मतलब टूटी हुई है, अगर आपके हाथ में भाग्य रेखा खंडित है तो ये आर्थिक कमियों को दर्शाता है, यानी कि आप अपने जीवन में आर्थिक परेशानी भोग रहे हैं, तो आपको माँ लक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए। आपको ये पूजा शुक्रवार से शुरू करके डेली यानी कि रोज लक्ष्मी चालीसा, लक्ष्मी स्त्रोत, लक्ष्मी जी की स्तुति, कनक धारा स्त्रोत, जो भी यथाशक्ति आप पढ़ सकते हैं आपको नियमित ज़रूर पढ़ना चाहिए। और माँ लक्ष्मी का मंत्र ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालये प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्री ह्रीम श्री सिद्ध लक्ष्मी मंत्र का आपको रोज़ 108 बार जाप करना चाहिए। ऐसा करने से आपकी आर्थिक समस्या दूर होगी और आपके जीवन में सुख समृद्धि और धन का लाभ होगा। माँ लक्ष्मी आपकी इष्ट है, इसलिए सदैव आपको माँ लक्ष्मी की पूजा ज़रूर करनी चाहिए। यदि जातक के हाथ में भाग्य रेखा लंबी हो और जीवन रेखा गोल हो और हृदय रेखा भी बहुत सुंदर हो, तो ऐसे जातकों को भगवान राम की पूजा करनी चाहिए। भगवान राम की पूजा करने से आपके जीवन की सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं और आपके जीवन में सदैव खुशहाली आती है। भगवान राम आपके इष्ट हैं। यदि सूर्य रेखा कमज़ोर हो, सूर्य पर्वत दबा हुआ हो, आपको शिक्षा में रुकावटें आ रही हो, जीवन में सफलता नहीं मिल पा रही हो और मस्तिष्क रेखा भी खराब हो, तो ऐसी स्थिति में आपको सूर्य भगवान की पूजा करनी चाहिए। आपको डेली सुबह 7 बजे से पहले सूर्य भगवान को जल देना है, रोली, चावल और चीनी डालकर, और सूर्य मंत्र का जाप करना है। ओम हराम ह्रीम ह्रोम स सूर्याय नमः या ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करते हुए डेली आपको जल देना है। जल आपको सर से ऊपर हाथ करके डालना है, उस जल में से सूर्यदेव को देखना है और ध्यान रखना है कि वह जल आपके पैरों पर नहीं गिरना चाहिए।
और साथ में आपको माता सरस्वती की भी पूजा ज़रूर करनी चाहिए, यानी कि भगवान सूर्य और माँ सरस्वती आपके ईष्ट हैं। यदि जीवन रेखा या भाग्य रेखा में दोनों रेखाओं को कोई काट रही है तो इसका अर्थ है जातक के जीवन में बहुत सी परेशानियां चल रही हैं। यानी कि ऐसा लगता है ना कि जीवन में कहीं पर कोई रास्ता नहीं दिखाई देता, ना आपका कोई कार्य चलता है, ना आपका व्यवसाय चलता है, नौकरी आप लेने जाते हैं तो नौकरी भी नहीं मिल पाती है, हर तरीके से परेशानियां और मुसीबतें रहती हैं। तो ऐसी स्थिति में जातक को माँ लक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए, यानी कि आपकी इष्ट माँ लक्ष्मी है, माँ लक्ष्मी की पूजा करिए। शुक्रवार से शुरू करके रोज़ आपको लक्ष्मी स्रोत, कनक धारा स्रोत और लक्ष्मी चालीसा पढ़नी है और माँ लक्ष्मी जी के आगे पांच खुशबू वाली धूप बत्ती जलानी है और रोज माँ को पांच मेवे का भोग लगाना है। इस उपाय को आपने शुक्रवार से शुरू करना है और ये आपने नियमित रूप से करना है। आपको धूप बत्ती लेनी है, अगरबत्ती नहीं लेनी है, इस चीज़ का ध्यान रखें। पांच मेवा आप कोई भी ले सकते हैं। माँ को भोग लगाकर वह मेवा आप स्वयं ग्रहण कर लीजिए या परिवार के सदस्य को दे दीजिए। ऐसा आपने नियमित करना है और माँ से अपनी मनोकामना कहनी है। माँ लक्ष्मी आपकी इष्ट है। आप देखेंगे जो आपकी पर, आपको परेशानियां आ रही थी वह परेशानियां अब दूर होने लगी हैं। यदि कुंडली में सभी ग्रह सामान्य दशा में हो और हथेली में जीवन रेखा टूटी हुई हो तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में कई दुर्घटनाएं होती रहती हैं, बहुत परेशानियां आती हैं। ऐसी स्थिति में आपको शिव जी की पूजा करनी चाहिए। आपको नियमित रूप से यानी कि सोमवार से शुरू करके रोज़ आपको शिव जी को पंचामृत चढ़ाना है और महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप ज़रूर करना है। और शिव जी को जब आप पंचामृत चढ़ाएंगे तो पंचामृत चढ़ाने के बाद आपको 11 बेल पत्र भी शिव जी को ज़रूर चढ़ाने हैं। आप इस उपाय को यदि नियमित करेंगे तो आप देखेंगे जो परेशानियां और दुर्घटनाएं आपके साथ हो रही थी वे धीरे-धीरे बंद हो जाएंगी और आपके जीवन में खुशहाली आएगी। शिव जी आपके इष्ट देव हैं, शिव जी की आपको कृपा मिलेगी। मित्रों, आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी? ये जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और यदि आप किसी विषय पर जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करके कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आपने यदि अभी तक हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोनों चैनल्स Astrofriend Anshu और अंशु जी की रेमेडीज़ को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक करें जिससे आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।